Hello world, welcome to the last part of Arduino for beginner series. आज के वीडियो में हम सीखेंगे सच का सामना कैसे खेलते हैं। मैं इस सीरीज को ऐसे ही कंटिन्यू करता जाऊंगा और आप लोग ऐसे ही बोर होते जाओगे, इसलिए आज करेंगे हम इस सीरीज का दी एंड। इस सीरीज के पिछले आठ वीडियोस में मैंने आपको कुछ झूठ बोले हैं, कुछ सच छुपाए हैं, तो आज इन सब का कन्फेशन करना है, पाप मुक्त होना है और गंगा में डुबकी लगाना है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये सीरीज इतना अनस्ट्रक्चर्ड क्यों है। ना ही मैंने आपको कंप्लीट नॉलेज दिया, ना ही मैंने आपको ज़्यादा डेप्थ नॉलेज दिया, और कुछ चीज़ें तो मैंने फ्यूचर के लिए ही छोड़ दी। तो मैंने ऐसा किया क्यों? जब बचपन में आपने चलना सीखा था तो तब ऐसा तो नहीं था कि आपको न्यूटन का लॉ पता था, या फिर आपको बताया गया था कहाँ पे किधर कितना फोर्स अप्लाई करना है तो आप चल पाएंगे। लेकिन फिर भी आपने चलना सीखा, दौड़ना भी सीखा, क्योंकि आपके लिए एक साइड से अदर साइड पहुंचना इंपॉर्टेंट था। फिर आप थोड़े बड़े हुए, आपने पढ़ना सीखा, फिर आपको पता चला कि साइंस नाम का भी कुछ होता है। फिर आपने सीखा वर्किंग प्रिंसिपल्स। ऐसे धीरे धीरे आप सीखते गए। मेरी कोशिश भी यही थी कि आपको दिखाऊं कितना सिंपल है इसको स्टार्ट करना और एक एंड से अदर एंड पहुंचना। डे बाय डे हम लोग सीखते जाएंगे और धीरे धीरे डेप्थ में घुसते जाएंगे। अभी जानते हैं मिसिंग कॉन्सेप्ट्स के बारे में। ये भी आपको पता ही है, बस ऑफिशियल टर्म नहीं पता। कभी आपने देखा Arduino pins को हमने इनपुट के लिए यूज किया, कभी हमने इसको आउटपुट के लिए यूज किया। मतलब एक ही पिन को हम किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं, वो इनपुट हो या आउटपुट। यही होता है GPIO। अगर आप माइक्रोकंट्रोलर का GPIO pin out देखोगे तो वो डिजिटल नंबरिंग से हर वक्त मैच नहीं करेगा। Arduino Uno का GPIO pin out ये रहे आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। पहला झूठ मैंने आपको बोला था पार्ट थ्री में, जब हमने DHT का पिन डिक्लेयर किया था। मैंने वहां पे कहा था आपको यहाँ पे डिजिटल पिन देना है। एक्चुअली में वहां पे GPIO pin number देना है। Arduino Uno के केस में GPIO pin number और डिजिटल पिन नंबर सेम है, इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मैं नहीं चाहता था कि आप स्टार्ट करो और एकदम से आप थ्योरी पे थ्योरी पढ़ते जाओ और ये चीज़ आपके लिए कॉम्प्लेक्स होता जाए। मैं चाहता हूँ आप लोग थोड़ा थ्योरी पढ़ो, थोड़ा प्रैक्टिकल करो, ऐसे ऐसे करके आप आगे बढ़ते रहो और कुछ चीज़ें आप खुद से भी सीखो। तो कुछ बोर्ड्स में ऐसे होंगे जहाँ पे GPIO पिन और डिजिटल पिन मैच नहीं करेंगे। उस टाइम के आपको ये ध्यान में रखना है कि आप GPIO पिन को ही रेफर करो। तो इसको सिंपल करने के लिए मैंने स्ट्रिंग का यूज़ किया, लेकिन ये हर वक्त सही नहीं है, इससे मेमोरी ज़्यादा एलोकेट होता है। तो बेटर है कि हम कैरेक्टर पॉइंटर यूज़ करें। वो क्या है जानेंगे हम अगले वीडियोस में। The eight steps of Arduino, ऐसा ऑफिशियल कुछ स्टेप्स है ही नहीं, ये तो मैंने बस प्रोसेस को स्ट्रक्चर्ड रखने के लिए बना दिया। अगर आप किसी बड़े चीज़ को छोटे-छोटे हिस्से में डिवाइड कर देते हो तो उनको अचीव करना आपके लिए बहुत ही सिंपल हो जाता है। पिछले के कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप लोगों ने क्या-क्या बनाया, मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर भेजें। आप में से ही अयनदीप और सैम ने मुझको अपने प्रोजेक्ट्स भेजे हैं। अगर आपको भी मुझे दिखाना है कि आप लोगों ने क्या-क्या बनाया तो मुझे इंस्टाग्राम पे अपने प्रोजेक्ट सेंड करो। हो सकेगा तो मैं फ्यूचर में उसको ज़रूर अपने चैनल पे दिखाऊंगा। आप देखिए उनका प्रोजेक्ट्स। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।
Beats by Dallas, make it hurt.